नमस्कार मैं हूँ आपका दोस्ट विजेविद्रोही आप मुझसे जुड़ चुके हैं इसके लिए आप सब का तहे दिल से शुक्रिया और अगले आट-दस मिनट आप से जुड़े रहने की कोशिश करूँगा तो राहुल गांदी का लोक सबा में आप सबने भाशन बेख लिया इससे पहले भी वो जो भारत यात्रा के दोरान बोलते रहे जो राश्पती के अभी भाशन पर हुई धन्यवाद बहस प्रस्ताव पर बहस के दोरान जो बोला वो भी आप सुनते रहे शिवजी की तस्वीर जो दिखाते रहे शिवजी की बारात का उन्होंने उधारण दिया अभीमन्यू चक्रवियू पद्मवियू अश्वथामा द्रोनाचारे फिर तुलना उसकी बड़ा गजब का भाशन था लेकिन एक बड़ा सवाल उड़ता है कि क्या आपने सोचा कि कभी राहुल गांदी कि ये भाशनों में इतना चमतकार कहां से आ गया इतना नया पन इतनी खूबी कहां से आ गई इतना अच्छा भाशन देना कैसे शुरू कर दिया आखिर उनकी क्या टीम ये सारा काम करती है नई टीम है पुरानी टीम है पुरानी और नई टीम का मिक्सचर है और क्या राहु दोर डौरान सुरक्षा तमाम चीजें उस हिसाब से तैह होती है कुल मिलाकर आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूँ ये इकनॉमिक टाइस पर छपा है ये राहुल गांदी की टीम है ये राहुल गांदी की टीम है कुछ चहरे आपको जाने पेचाने नजर आ रहे होंगे मलीकारजुन खडगे नजर आ रहे होंगे सैम पित्रोदा नजर आ रहे होंगे और भी कई गौरव गोगई नजर आ रहे हैं लेकिन कुछ आन्जान से चहरे भी हैं इन्की भी बात कर लेते हैं कुल मिलाकर बड़ा इंटरेस्टिंग है ये जानना कि केसी वेनु गुपाल भी है सुनील कौनु गुलू भी है एक बार फिर देखिये सुनील कौनु गुली भी दिख रहे है केसी वेनु गुपाल भी दिख रहे है गोगई भी दिख रहे है मलीकार्जुन खडगे भी दिख रहे है सेम पित्रोला भी दिख रहे हैं लेकिन एक दो ती चार पांच कुछ ने किसम के चहरे हैं जो बहुत कम आप जानते हैं उनके बारे में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि यह आखिर चहरे कौन से हैं और यह क्या काम करते हैं और भाशन कौन लिखता है सबसे बड़ी अवैं से जानने की लिखता है यह जानने की सबसे जादा दिल्चस्थी है नेता को भी जानने की दिल्चस्थी होगी अब मोटे पोतार पर सबसे उपर राहुल गांदी के सबसे करीबी और राहुल गांदी जिन पर सबसे ज़्यादा विश्वास करते हैं वो 81 साल के मलिक आरजुन खडगे हैं खडगे साब इंडिया पॉलिटिकल फ्रंट के नेताओं से क्या रन्नीती बनानी हैं क्या बात करनी हैं किस तरह से बात करनी हैं ये तै करते हैं पारलिमेंट जब शुरू होती है तो उसमें कौन-कौन से मुद्दे उठाने हैं किस क्रम में मुद्दे उठाने हैं किस मुद् तोर पर तैह होता है और राहूल गांदी के भाषण का थोड़ा बहुत इंपुट मलिकारजुन खड़गे की तरफ से भी जाता है पॉइंटर्स के रूप में जाता है इससे ज्यादा नहीं जाता इसके अलावा एक और सज्जन है जिनके बारे में कम लोग जानते हैं वो अल अलंकार सवाई है गांदी राहूल गांदी के साथ कई सालों से काम कर रहे हैं यह राहूल गांदी के आंक और कान माने जाते हैं आंक और कान माने जाते हैं राहूल गांदी जिससे भी मिलते हैं इनी की परमीशन से इनी के कहने पर मिलते हैं अलंकार ही तैह करते हैं कौन मि प्रवादी बुद्धिस विचारधारा को फॉलो करते हैं और यह राहुल गांदी से बढ़कर इनके लिए कुछ नहीं है इन्होंने अपरी एक टीम पूरी इंडिया भर में बना रखी है जो सीधा जमीनी हखीकत ग्राउंट इंटेलिजन्स उन तक पहुंचती है वहां से वो राहुल गांदी तक पहुंचाते हैं कि कारेकरता क्या सोच रहे है विरोधी पक्ष क्या नीती रण नीती बना रहा है किस तरह की समस्याएं उस राज्य विशेश में उठाई जा सकती है और पॉलिटिकल स्ट्रेटिजी यह राहुल गांदी की तैय करते हैं उनक अब तेलंगाना की जीत का करनाटक की जीत का श्रे इनको दिया जाता है और 2002 में इन्होंने राहुल गांदी के साथ काम करना शुरू किया भारत जोडो यात्रा के दोरान भी साथ रहे थे पूरा केंपेन तयार करते हैं पॉलिटिकल इंपुट तयार करते हैं सज़ेशन द करते हैं कि चुनावी स्ट्रेजी क्या होगी यानि मोटे तोर पर राहुल गांदी की जो स्टेट विशेश में रहो जो रैलियां होती हैं जहां सुनील कॉनगुलू काम कर रहे होते हैं तो वो रैलियों में उनके भाष्णों का इंपुट या किस बात पर किस इलाके में ज जानते हैं राउल गांदी के ये भी कान और नाक माने जाते हैं और जब राउल गांदी पिछली बार अमेठी यानि 2019 की बात कर रहा हूं अमेठी के अलावा एक दूसरी जगा से चुनाव लड़ना चाहते थे तो वेनु गोपाल नहीं तै किया था कि उनको वाइनार से मीटिंग ये सब कुछ केसी वेनु गोपाल टै करते हैं सैम पित्रोदा के बारे में दो लाई नहीं बोल दूँ ओवर सीज जब विदेशी दौरे पर जाते हैं तो सैम पित्रोदा ये तै करते हैं इनको लोगसभा चुनाओं से पहले एक विवादस पत ब्यान के बाद हट करा दिया गया था लेकिन उसके बाद फिर वो राहूल गांदी की टीम में आ गए हैं फिर है के बी बाईजू ये स्पीजी में रह चुके हैं स्पीजी यानि स्पेशल प्रोटेक्शन फोर्स के स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रूप के अभिकारी रहे हैं 2010 में उन्होंने म्हेरे के अन्दर वॉलंटियर्स हो और विश्वसनी ये लोग हो ये सब तैगर करना कहां ठहरेंगे इतक्या खाना पीना होगा किस रूट से जाएंगे किस रूट को नहीं जाएंगे अचानक चांट की रोट बदल देंगे ये सारी चीज़े कैवी साब तैद करते हैं पूरी जानकारी देते हैं और राहुल गांदी पर विश्वास करते हैं अभी पट्याला में राहुल गांदी धरमवीर गांदी को चुनाव लडाना चाहते थे तो उन्होंने मनिकम टैगोर को ही जब्मेदारी सौंपी की भई धरमवीर गांदी हरालत में जीतने चाहिए उन रहे विप्रो जैसी कंपनियों में काम कर चुके हैं 10 साल के लिए सिद्धा रमया के साथ रहे 2021 में यह दिल्ली आगे और राहुल गांदी का शोशल मीडिया यानि राहुल गांदी जो एक्स पर पोस्ट करेंगे फेस्बुक पर पोस्ट करेंगे यूट्यूब पर उनका ज सारी प्रक्रिया सारा काम भी श्रिवस्त्वा करते हैं उनकी मरजी के बगएर कुछ नहीं जाता जो वो फाइनल कर देते हैं रहुल गांदी जो को ट्वीट करना है उसके बाद रहुल टीम इन्होंने तयार कर रखी है बीशिर वस्तवा ने कि जो उनके राहुल गांदी की मीटिंग्स को लेकर उनकी यात्राओं को लेकर उनके इलेक्शन कारक्रमों को लेकर और कंटेंट जो सोचल मीडिया पर डाला जाना है ये तमाम चीजें वो तैय करते हैं और राहुल गा गांदी के बादी बहुत करीबी है और प्रॉमिननट चहरा हो गया है उपने भाषणों के लिए भी जाने जा रहे हैं भाषण भी वह तर्चे देने शुरू किया है और राजस्तान में जब टिकट वित्रण का काम उन्होंने देखा था उससे पहले करनाटक में उन्होंने अभी करनाटक में लोग सबा चुनाओं में कॉंग्रेस को कितनी सीटें कम क्यों मिली उपेक्षा से कम इसका ग्यान लेने के लिए एक टीम टीम के वो हेड रहे और राहूल गांदी इनसे नौर्थ इसके स्टेट के बारे में इन्पुट लेते रहते हैं राष्टिये स्तर के मुद्दे क्या है बड़ी चीजें क्या चल रहे हैं इनको लेकर भी इन्पुट लेते रहते हैं वैसे तो राहूल गांदी ये इन्पुट दूसरे नेताओं से भी जो भी श्रिवस्तवा है उनसे भी लेते रहते हैं सुनीर कोनुकुलू से चुनाओ के दौरान बच गए ये हैं कोशल विद्यार्थी बिहार के हैं Oxford University से graduate हैं और ये अलंकार की तरह राहूल गांदी के बहुत करीबी हैं 2019 में ये official personal secretary हुआ करते थे राहूल गांदी के और ये हमेशा राहूल गांदी के जसी Parliament सत्र चलता है संसत का सत्र तो राहूल गांदी जब आते हैं त तो आप राहूल गांदी पर नज़र डाले तो उसके आसपास के लोगों पर नज़र डाले तो Congress के कुछ prominent चहरे दिखाई देंगे उसमें से एक चहरा और दिखाई देगा जो इतना prominent नहीं होगा लेकिन हर बार वो होता है चश्मे वाला चहरा ये है कोशल विद्यार्थी क चहरा जो राहूल गांदी के साथ ऐसे समय में ज्यादा दिखाई देते हैं वो गांदी और अधर पॉलिटिकल लीडर्स के बीच में एक लिंक का काम करते हैं राहूल गांदी को अपनी बात जो दूसरे नेताओं तक पहुंचानी होती है वो कौशल विद्यार्थी के माध पहुंचाते हैं इसके अलावा यह कौशल विद्यार्थी है राहूल गांदी की मीटिंग सेट करना अपॉइंट्मेंट सेट करना और उनका डे प्लान तयार करना डे प्लान तयार करने का काम कौशल विद्यार्थी करते हैं क्या भाशन देने का काम भी यह कौशल विद्य देते हैं, उसके लिए बेहस ज़रूरी input कौन देता है कौशल विद्यार्ति देते हैं कौशल विद्यार्ति राहुल गांदी को speech के बहुत ज़रूरी input देते है उनका एक research का एक back end है उसकी वो सहता लेते हैं यानि कुछ उनको खास idea देना है राहुल गांदी को तो राहुल गांदी को आइडिया दिया राहुल गांदी ने उसको एप्रूव कर दिया तो फिर अपनी रिसर्च टीम से उस आइडिया के बारे में और खंगाल और ज्यादा गहराई से जांच परताल की जाती है और ज्यादा उसमें से इंपूर्ट निका करीबी के पार्टी के नेता आलोचना करें तारीफ करें जो भी करें और जो भी फीडबैक होता है वो राउल गांदी तक पहुंचाते हैं और सबसे बड़ी बात है कि चुनावी भाशन तो पता नहीं उसमें सुनील कॉनगुलू और दूसरे नेताओं की भी भूमिका हो सकती यह भी श्रिवस्तवा की लेकिन माना जाता है कि पार्लिमंट में जो स्पीच तैयार होती है उसके पीछे कौशल विद्यार्थी की एक बड़ी भूमिका रहती है शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शे झाल्प दुक्रिया